हेलो गाइज, आज हम ना youth prakashan की जो बुक आती है, उस youth prakashan की जो मैथ की बुक आती है उसका प्रतिशत से series start करेंगे और इस बुक को जल्दी से जल्दी end करने की कोशिश करेंगे। तो आज हमारा टारगेट टाइप फर्स्ट का होगा, इसके सभी क्वेश्चन लगाएंगे इस बुक के। तो टाइप फर्स्ट में जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, इस क्वेश्चन से स्टार्टिंग करेंगे और end तक हम इसको ले जाएंगे। तो इस टाइप फर्स्ट में हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन देख लेते हैं कि एक कस्बे की पाँच परसेंट जनसंख्या किसी महामारी की मृत्यु हो जाती है। बची हुई जनसंख्या में आठ परसेंट घबराकर कस्बे को छोड़कर चले गए। यदि कस्बे की कुल जनसंख्या अभी अट्ठासी हज़ार दो सौ चौहत्तर है तो शुरुआत में कस्बे की कुल जनसंख्या ज्ञात करो। ऑप्शन दे रखे हैं। तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए क्या करो कि स्टार्टिंग में आप ऐसे क्वेश्चन में क्या करो, स्टार्टिंग में मान लिया कि टोटल उस कितनी जनसंख्या थी कस्बे की, सौ थी। पाँच परसेंट जनसंख्या महामारी के कारण मृत्यु हो गई। अगर पाँच परसेंट मृत्यु हो जाती है तो कितने बंदे बचेंगे, पिचानवे परसेंट। कितने बचे, पिचानवे। अब बची हुई जनसंख्या से आठ परसेंट घबराकर कस्बे को छोड़कर चले गए, तो पिचानवे परसेंट का आठ परसेंट तो छोड़कर चले जाएंगे। तो अगर पिचानवे का आठ परसेंट निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, पिचानवे मल्टीप्लाई कितना, बानवे, आठ परसेंट छोड़कर चले गए, यानी कितने बचेंगे, आठ परसेंट तो हमारे चले गए और बाकी के रह जाते हैं। तो पिचानवे गुणा बानवे बटे सौ, ये बानवे कहाँ से आया, क्योंकि आठ परसेंट चले गए हैं। और इसकी जो वैल्यू है वो वैल्यू है अट्ठासी हज़ार दो सौ चौहत्तर। ठीक, अब यहाँ से हम इसको सोल्व करेंगे। कभी भी ऐसे पिचानवे और बानवे की गुणा करनी पड़ जाए, जैसे यहाँ पिचानवे और बानवे की गुणा करनी पड़ रही है, तो ये कितना कम है सौ से, ये पाँच कम है। ये देखेंगे ये कितना कम है, ये आठ, तो आठ पंजे कितने हो गए, चालीस। बानवे में से पाँच जाएगा तो सत्तासी, ये कितना आ जाएगा, सतासी हज़ार सतासी सौ चालीस, और बटे में चल रहा हमारा सौ बराबर में अट्ठासी हज़ार दो सौ चौहत्तर। तो यहाँ से हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, पूरे सौ परसेंट की वैल्यू निकालनी है। कस्बे में शुरुआत जनसंख्या सौ परसेंट ही, तो यानी सौ परसेंट की वैल्यू निकालेंगे तो सौ परसेंट की वैल्यू हो जाएगी। इसे सोल्व कर लेंगे और इसे सोल्व करके हमारा ऑप्शन ये आ जाएगा एक जीरो एक ट्रिपल जीरो, यानी सौ परसेंट इतने लोग हो जाएंगे, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है। अभी दूसरे क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि एक गांव की जनसंख्या अट्ठारह हज़ार से बढ़कर पच्चीस बाईस हज़ार पाँच सौ हो जाती है। शुरू में अट्ठारह हज़ार थी, अब बढ़कर बाईस हज़ार पाँच सौ हो गई, तो वृद्धि का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। देखो शुरू में कितनी थी, अट्ठारह हज़ार थी, अभी बढ़कर कितनी हो गई, बाईस हज़ार पाँच सौ हो गई है। तो टोटल कितनी वृद्धि हुई, चार हज़ार पाँच सौ की वृद्धि हुई। तो किससे वृद्धि हुई, अट्ठारह हज़ार से ही वृद्धि हुई है।
अभी गुणा में क्या आ जाएगा? सौ। ये दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से एक जीरो, तो यानी कि चार सौ पचास, चार सौ पचास बटे कितना आ जाएगा? अट्ठारह, नौ पंजे पैंतालीस और नौ दूनी अट्ठारह, कै बार गया? पच्चीस बार। तो पच्चीस परसेंट की वृद्धि होगी। कितने परसेंट की? पच्चीस परसेंट की, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है। क्वेश्चन नंबर तीन देखो, ये कह रहा है एक शहर की आबादी में लगातार दो वर्षों में दस परसेंट, बीस परसेंट की वृद्धि हुई, किंतु तीसरे वर्ष इसमें पच्चीस परसेंट की कमी हुई। तीसरे वर्ष में जनसंख्या और तीन वर्ष पूर्व की जनसंख्या का अनुपात ज्ञात कीजिए। देखो क्या हुआ, ऐसे क्वेश्चन देखो, दस परसेंट की पहले वृद्धि हुई, फिर क्या हुआ, फिर बीस परसेंट की वृद्धि हुई नेक्स्ट ईयर, और थर्ड ईयर में क्या हुआ, पच्चीस परसेंट की कमी आ गई। पच्चीस परसेंट की क्या आ गई, कमी आ गई। तो पहले इनको ना सक्सेसिव ऐड कर लेंगे। ऐड करने का तरीका क्या होता है, ए प्लस के बी प्लस के ए बी अपॉन में हंड्रेड, इनको परसेंटेज को ऐड करने का तरीका। तो ये देखो दस प्लस के बीस और प्लस के दस गुणा कितना बीस और बटे में कितना आ जाएगा सौ। दस और बीस कितने हो जाएंगे, तीस हो जाएंगे। ये देखो दो जीरो से दो जीरो यानी बत्तीस, कितना हो गया, बत्तीस परसेंटेज हो गया। अब इसमें से पच्चीस परसेंट हमारा क्या है, घटा देते हैं तीसरी ईयर में से। तो अब बत्तीस परसेंट का और पच्चीस परसेंट का निकालना है हमें। तो देखो माइनस आ जाएगा और माइनस, क्योंकि प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, बत्तीस मल्टीप्लाई में पच्चीस और बट्टे में कितना आ जाएगा सौ, पच्चीस चौका सौ और चार से कट गया ये आठ बार, पच्चीस और आठ कितने हो गए तैंतीस। तो बत्तीस माइनस के तैंतीस कितना आया, माइनस का एक। माइनस एक का मतलब ये है कि अब माइनस एक का मतलब है कि वो निन्यानवे बचा, एक परसेंट की कमी आ गई कि सैलरी पहले अगर सौ थी तो अब कितने बचे निन्यानवे। तो यहाँ देखेंगे कि जनसंख्या तीसरे वर्ष पूर्व और जनसंख्या का अनुपात क्या होगा, यानी अब अब जनसंख्या कितनी बची है निन्यानवे, और तीन वर्ष पूर्व कितनी थी जनसंख्या पूरी सौ थी, तो निन्यानवे अनुपात सौ हमारा आंसर हो जाएगा, निन्यानवे अनुपात सौ, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है। अब क्वेश्चन नंबर चार को देखो। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि एक शहर में, एक शहर की बासठ परसेंट जनसंख्या शिक्षित है। यदि शहर में अशिक्षित लोगों की संख्या इतनी है तो अशिक्षित लोगों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखो इस क्वेश्चन में हमको अशिक्षित लोगों के बिल्कुल एक नंबर दे रखा है, तो हम परसेंटेज के अनुसार भी देख लेते हैं कि अशिक्षित लोग कितने हैं। यदि सौ परसेंट हमारे टोटल लोग हैं, उसमें से बासठ परसेंट शिक्षित हैं, तो अड़तीस परसेंट जो लोग होंगे वो अशिक्षित होंगे। तो इस अड़तीस परसेंट की जो वैल्यू है वो दे रखी है चौबीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ। कौन सी दे रखी है? चौबीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ।
तो यहाँ से अगर हम वैल्यू निकालें, पूरा सौ परसेंट की वैल्यू निकाल लें, या फिर हम शिक्षित शिक्षित की निकालेंगे यानी बासठ परसेंट की, क्योंकि हमसे यहाँ शिक्षित की पूछा, शिक्षित लोगों की संख्या, तो हमें बासठ की वैल्यू निकालनी है। तो उसके लिए एक परसेंट की वैल्यू निकाल लो या दो परसेंट की वैल्यू निकाल लो। चलो मैं एक परसेंट की वैल्यू निकालता हूँ। तो चौबीस हज़ार पाँच, ये चौबीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ बटे में अड़तीस आ जाएगा। बासठ परसेंट की वैल्यू अगर निकालें तो ये हो जाएगा चौबीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ बटे में अड़तीस और मल्टीप्लाई में क्या आ जाएगा बासठ, क्योंकि शिक्षित लोगों की निकालनी है। इसको सोल्व करेंगे, सोल्व करने पर हमारा आंसर आ जाएगा चालीस हज़ार तिरासी, जो कि ऑप्शन नंबर कौन से में दे रखा है, ऑप्शन नंबर डी में ये दे रखा है। क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच दे रखा है कि दो वर्ष बाद एक शहर की जनसंख्या कितनी हो जाएगी जो वर्तमान में बारह लाख है, वृद्धि की दर चार परसेंट है। देखो चार परसेंट की दर से वृद्धि होती है तो कितनी हो जाएगी दो साल बाद जनसंख्या। तो इसके लिए सक्सेसिव मेथड लगा लो, एक तो तरीका वो है, दूसरा तरीका क्या है कि जनसंख्या हमारी कितनी है बारह लाख, तो बारह लाख को लिख लो एक दो तीन चार पाँच, कितनी वृद्धि होती है चार परसेंट की दर से होती है। तो चार परसेंट सौ था, चार की वृद्धि हुई तो कितना होगा एक से चार बटे सौ, और एक से चार बटे में कितना आ जाएगा सौ, दो जीरो दो जीरो, ये चार जीरो ख़त्म हो जाएंगी। अब हमारा एक सौ बीस मल्टीप्लाई एक से चार में एक से चार की मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हो जाएगा चार चौक सोलह और चार एक से आठ, यानी इतना हो जाएगा। इन सब इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे और मल्टीप्लाई करने के बाद में जो हमारा आंसर आ जाएगा वो कितना आएगा, वो आएगा नौ सात बारह नौ सात नौ दो जीरो नौ दो जीरो, जो ये हो जाएगा। इन दोनों की गुणा करेंगे, करके देख लेना। क्वेश्चन नंबर छः देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छः क्या है कि एक शहर की आबादी पाँच प्रतिशत की दर से बढ़ रही है, यदि शहर की वर्तमान आबादी एक लाख पिचासी हज़ार दो सौ बीस है तो एक साल पहले उस शहर की आबादी कितनी थी। तो वृद्धि हो रही है, अगर हमारे पाँच परसेंट कितने की वृद्धि हो रही है, पाँच प्रतिशत की दर से वृद्धि हो रही है, तो पाँच प्रतिशत को कैसे लिख सकते हैं, एक बटे बीस के रूप में लिख सकते हैं। तो देखो बीस है कितनी होगी इक्कीस, बीस है तो कितनी होगी इक्कीस, बीस बीस ये हो गए चार सौ, ये हो गए चार सौ इकतालीस। और ये देखो पूछ रहा है वर्तमान, जो वर्तमान स्थिति है वो दे रखी है, वर्तमान के अनुसार कितनी है, हमारे अनुसार चार सौ इकतालीस आई है, इनके अनुसार कितना आया है ये देख लो, इनके अनुसार यह है एक लाख पिचासी हज़ार दो सौ बीस, तो एक लाख पिचासी हज़ार दो सौ बीस ये इतने की वैल्यू है। तो अगर एक यूनिट की वैल्यू निकालें तो ये हो जाएगी एक लाख पिचासी हज़ार दो सौ बीस और बट्टे में चार सौ इकतालीस।
हमें जो वैल्यू निकालनी है वो चार सौ की निकालनी है। तो चार सौ के लिए एक लाख पिचासी हज़ार दो सौ बीस बटे में चार सौ इकतालीस और मल्टीप्लाई में चार सौ, इसको सोल्व कर लेंगे तो इसका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा, वो आएगा एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ, एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ। अभी क्वेश्चन नंबर सात की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात क्या है, ये रहा क्वेश्चन कि एक शहर की जनसंख्या आठ हज़ार है, यदि पुरुषों की जनसंख्या में आठ परसेंट और महिलाओं की जनसंख्या में बारह परसेंट की वृद्धि होती है तो जनसंख्या छियासी सौ अस्सी हो जाएगी। शहर में महिलाओं की संख्या ज्ञात कीजिए। इस, इस टाइप फर्स्ट में सबसे अच्छा क्वेश्चन यही है। इस क्वेश्चन में जो पुरुषों की संख्या है, पुरुषों की संख्या को जो मैन है उसकी संख्या को मान लेंगे एक्स, और जो वोमेन की संख्या है वो कितनी हो जाएगी, जब टोटल मैन और वोमेन मिलकर आठ हज़ार है तो वोमेन हो जाएंगे आठ हज़ार माइनस के एक्स। देख लो क्या है क्वेश्चन कि आठ हज़ार है टोटल जनसंख्या जिसमें पुरुष और वोमेन है, तो पुरुष अगर एक्स माने हैं तो वोमेन कितनी हो जाएंगी, आठ हज़ार माइनस एक्स हो जाएंगी। अब महिलाओं की संख्या में बारह परसेंट की वृद्धि होती है, पुरुषों की में आठ होती है। तो इसी क्वेश्चन को एक्स कितने की वृद्धि होती है, आठ की, यानी एक से आठ बटे में कितना हो जाएगा सौ प्लस, अब इसमें कितनी होगी आठ हज़ार माइनस के एक्स, कितने की वृद्धि होती है एक बारह परसेंट की, यानी एक से बारह बटे सौ। टोटल मिला के ये जो बैठ जाएंगे कितने हो जाएंगे छियासी सौ अस्सी, कितने हो जाएंगे छियासी सौ अस्सी। इसको सोल्व कर लेंगे, यहाँ से x की वैल्यू निकाल लेंगे और जो x की वैल्यू होगी वो होगी सात हज़ार, कितनी होगी सात हज़ार। तो हमसे क्या पूछा है, हमसे पूछा महिलाओं की संख्या क्या होगी। तो महिलाओं की संख्या हमने मानी थी आठ हज़ार माइनस के एक्स, आठ हज़ार में से अगर सात हज़ार जाएंगे तो कितने बचेंगे, ये एक हज़ार बचेंगे, तो महिलाओं की संख्या एक हज़ार हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, 2008 में एक कॉलोनी की जनसंख्या चौवन हज़ार हो गई जो पाँच प्रतिशत की दर से बढ़ रही है। दो साल पूर्व कॉलोनी की आबादी ज्ञात कीजिए। तो प्रेजेंट की कंडीशन दे रखी है कि पाँच परसेंट की दर से वृद्धि हो रही है। पाँच परसेंट को सबसे पहले लिख लेंगे एक बटे बीस, यानी बीस थी कितनी होगी इक्कीस, बीस थी कितनी होगी इक्कीस, बीस बीस हो गए हमारे चार सौ, इक्कीस इक्कीस हो गए चार सौ इकतालीस, इनकी गुणा कर लेती जाती है। ठीक, तो ये हमारी वर्तमान स्थिति है, दो साल पहले की स्थिति है। तो इसकी जो वैल्यू है ये दे रखी है, और ये जो दे रखी है वो कितनी है, वो दे रखी है चौवन हज़ार। कितनी है चौवन हज़ार।
चौवन हज़ार दे रखी है। अब एक यूनिट की अगर वैल्यू निकालूं तो ये हो जाएगी चौवन हज़ार और बट्टे में कितना आ जाएगा चार सौ इकतालीस। हमें चार सौ की वैल्यू निकालनी है क्योंकि तीन दो साल पहले की वैल्यू पूछी है, तो चौवन हज़ार बट्टे में चार सौ इकतालीस मल्टीप्लाई में चार सौ। इसको सोल्व कर लेंगे। सोल्व करके जो हमारा आंसर आएगा वो आएगा अड़तालीस हज़ार नौ सौ अस्सी, अड़तालीस हज़ार नौ सौ अस्सी, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है। क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ, इस एक शहर में प्रत्येक वर्ष के आरंभ में लोगों की वर्तमान संख्या तीन परसेंट की दर से वृद्धि हुई। यदि उस शहर की वर्तमान जनसंख्या इतनी है तो तीन वर्षों बाद जनसंख्या क्या होगी? तो इसको करने के लिए तीस लाख है ना, तो तीस लाख जनसंख्या है, तो ये तीस लाख है और तीन परसेंट की वृद्धि होती है तीन साल तक। एक सौ तीन बटे सौ, एक सौ तीन बटे सौ, एक सौ तीन बटे सौ, दो चार छः, छः जीरो से ये छः जीरो ख़त्म। अब तीन गुणा एक सौ तीन, एक सौ तीन और एक सौ तीन, इनकी गुणा कर लेंगे। पहले इन दोनों की कर लो तो तीन तिया नौ और एक सौ छः इनकी कर लो, ये तीन सौ नौ, इनकी मल्टीप्लाई कर लेना और जो इसका आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा बत्तीस लाख अठहत्तर हज़ार एक सौ इक्यासी। यही हमारा आंसर है। इसका लास्ट क्वेश्चन है, इस टाइप में लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है कि एक गांव में दो सौ व्यक्तियों में से एक सौ ग्यारह साक्षर हैं, गांव के अशिक्षित लोगों का प्रतिशत क्या होगा? तो हमें अशिक्षित लोगों का मतलब है तो दो सौ टोटल लोग हैं, उसमें से एक सौ ग्यारह शिक्षित हैं, तो अशिक्षित कितने हो गए? नवासी बंदे अशिक्षित हो गए। नवासी का हम परसेंट नहीं निकालेंगे दो सौ से, तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा सौ, दो जीरो से दो जीरो, नवासी बट्टे दो भाग देंगे चार पाँच पॉइंट दो चौक आठ और दो चौक आठ और दो पंजे दस, यानी चौवालीस पॉइंट पाँच, चौवालीस पॉइंट पाँच, जो कि ऑप्शन नंबर ए में, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है। ये मेरा टाइप फर्स्ट था। टाइप सेकंड की video पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और video पसंद है तो video को लाइक कीजिए। धन्यवाद।